आज हम बनाने वाले हैं बचे हुए आटा से बहुत ही ज़बरदस्त नाश्ता। बचे हुए आटा से बनी हुई रोटियां कोई भी खाना पसंद नहीं करता है क्योंकि उसके ऊपर काला पड़ जाता है। अगर बचा हुआ आटा से इस तरीके से आपने नाश्ता तैयार कर लिया तो किसी को भी यकीन नहीं होगा कि आपने बचे हुए आटा से इसे तैयार किया है। चलिए अब इसे बनाना शुरू करते हैं। अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, मैं हूं आयशा, आप सभी का welcome है cooking with ApS में। सबसे पहले हमने यहाँ पर तीन बॉयल आलू ले लिया है। उबले हुए आलू लेना है और इसे अच्छे तरीके से मैश करना है। इस बात का भी ख्याल रखें कि गरम-गरम आलू हो तभी आप मैश करें, ठंडा आलू रहेगा तो उसमें गुठलियाँ रह जाती हैं। इसे हमने मीडियम साइज़ का लिया था। ये काफ़ी हेल्दी और चटपटा सा नाश्ता बनकर तैयार होता है। आप देख सकते हैं इसे हमने कितने अच्छे तरीके से मैश कर लिया है। इसी तरीके से आपको आलू को तैयार कर लेना है। बिल्कुल अच्छे से मैश होना चाहिए, गुठलियाँ बिल्कुल भी नहीं होना चाहिए। तो अब इसमें कुछ मसाले शामिल करेंगे। तो यहाँ पर एक चौथाई छोटी चम्मच हमने हल्दी शामिल किया है, एक छोटी चम्मच लाल मिर्च, आधी छोटी चम्मच ज़ीरा पाउडर, आधी छोटी चम्मच काली मिर्च पाउडर, एक छोटी चम्मच कुटी हुई लाल मिर्च, काला नमक पसंद के मुताबिक, अमचूर का पाउडर हमने लिया है आधी छोटी चम्मच, नमक पसंद के मुताबिक, हरी मिर्च हमने दो छोटी साइज़ की बारीक कटी हुई ले लिया है और साथ ही हरा धनिया डालना है। तो यहाँ पर अगर आप चाहें तो कटा हुआ अदरक का इस्तेमाल कर सकते हैं, हमने यहाँ पर इस्तेमाल नहीं किया है। इसे अच्छे से मिक्स कर लेना है। अब यहाँ पर आटा देख लेते हैं। तो जो हमारा आटा बचा हुआ है तो वो फ्रिज में थोड़ा सा हार्ड भी हो गया है और ये पराठे का आटा बचा हुआ है। पराठे के लिए जो हम आटा लगाते हैं वो थोड़ा सख्त होता है, लेकिन रोटी का थोड़ा सा आटा सॉफ्ट होता है। अगर आपका आटा थोड़ा सा सॉफ्ट है तो उसमें सूखा हुआ आटा भी मिला सकते हैं इस पॉइंट पर। और थोड़ी सी यहाँ पर हमने अजवाइन डाल दिया है। अगर आपका आटा प्लेन है तो थोड़ा सा नमक और थोड़ा सा तेल डालकर इस पॉइंट पर अच्छे से गूंद लेना है। हमने तो इसमें पहले से नमक और तेल का इस्तेमाल किया हुआ है, इसीलिए हमने इसमें इस्तेमाल नहीं किया है। अगर फ्रिज में आटा रखा हुआ है तो इस नाश्ता को बनाने से एक घंटा पहले आपको आटा निकाल के रख देना है, क्योंकि इसमें से थोड़ा-थोड़ा पानी निकलता है, इस वजह से हमारा नाश्ता सही से नहीं बन पाएगा। अच्छे से इसे हमने मिक्स कर लिया है, क्योंकि फ्रिज में रखा हुआ जो आटा होता है काफ़ी चिपचिपा सा हो जाता है। उसके बाद इसे नॉर्मली रोटी की तरह बेल लेना है, बहुत ज़्यादा पतली नहीं यानी थिन नहीं बेलना है। नॉर्मली जैसे हम रोटी बेलते हैं उससे थोड़ा सा मोटा होना चाहिए। बेलने के टाइम आपको तेल का इस्तेमाल करना है, सूखा हुआ आटा का नहीं। तो हमने यहाँ पर बेल लिया है। सारी बातों का आप ध्यान रखते हुए इस नाश्ता को बनाएंगे, आपका भी नाश्ता बिल्कुल परफेक्ट तरीके से तैयार होगा। जो हमने आलू को तैयार किया है इस पर आपको अप्लाई कर लेना है। इसका भी थिन लेयर लगाना है, बहुत ज़्यादा मोटा नहीं लगाना है।
हमने यहाँ पर आटा को दो हिस्से में करके बेला है, लेकिन अगर आप प्लेटफॉर्म पर बेल रहे हो तो आप एक बार में पूरे आटा को एक साथ बेल सकते हैं और इस तरीके से फोल्ड करके तैयार कर सकते हैं। आटा हमने दो हिस्से में लगा लिया है, इसलिए हमें आलू भी दो हिस्से में लगाना पड़ा। आधा हमने यहाँ पर इस्तेमाल कर लिया, आधा हम एक और बनाएंगे तो इस्तेमाल कर लेंगे। इस तरीके से रोल करना है, थोड़ा सा टाइट करते हुए, ताकि अंदर से फ्लफी टाइप का ना हो, ढीला जैसा नहीं हो। और रोल करने के बाद इसे हम कट कर लेंगे। इसे हाफ इंच या हाफ इंच से थोड़ा सा ज़्यादा मोटा कट करना है। अब इस किनारी को काट कर साइड में कर लेते हैं, लेकिन इसे वेस्ट नहीं करना है, साथ में इसे भी हम फ्राई कर लेंगे। अब इस तरीके से आपको कट कर लेना है। ये देखिए कितना प्यारा लग रहा है। तो इसी तरीके से हल्के हाथों से आपको इसे पकड़ना भी है और छुरी से जिस तरीके से शेक करते हुए मैं काट रही हूँ उसी तरीके से आपको काटना है। अचानक ऊपर से अगर रखेंगे तो आपका शेप ख़राब हो जाएगा, इसीलिए छुरी को आगे पीछे करते हुए कट लगाना है। ये बचा हुआ आटा होने की वजह से काफ़ी सॉफ्ट है तो थोड़ा शेप गड़बड़ हो जाता है, तो आप हाथ से इसे गोल कर लें और उसके बाद हाथ से ही हल्का सा दबा दें तो ये अच्छे से सेट हो जाता है। ये देखिए, इसी तरीके से आपको सभी रोल को तैयार कर लेना है। तो ये देखिए, आप देख सकते हैं कि काटते टाइम लेयर खुल गया है, तो इस तरीके से आपको सील कर देना है और इसी तरीके से बाकी जितने भी रोल हैं सभी को काट के तैयार कर लेना है। अब इसके लिए हम घोल तैयार कर लेते हैं। तो यहाँ पर गेहूं का आटा या फिर मैदा भी ले सकते हैं। तीन बड़ा चम्मच मैदा ले लिया है भरकर, थोड़ी सी हरा धनिया डाल दिया है, बिल्कुल बारीक काटना है, और कुटी हुई लाल मिर्च हमने डाल दिया है। पानी डालकर इसका थिक पेस्ट बनाना है, इस तरीके से आप देख सकते हैं। तो इसी तरीके से आपको तैयार कर लेना है। चलिए अब इसे फ्राई कर लेते हैं। तो तेल गरम करने के लिए हमने पहले से रख दिया था। अब एक रोल को उठाना है, मैदे के घोल में डालने के बाद तेल में डाल देना है। जितने भी आपने रोल बनाया है इसी तरीके से मैदे के घोल में डालते हुए तेल में डालना है। एक दूसरे से इस पॉइंट पर चिपक जाता है तो आपको टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है, ये बाद में अलग हो जाता है। अभी ये एक दूसरे से चिपका हुआ है, लेकिन जैसे ये क्रिस्पी होता है तो इसे अगर हम अलग करते हैं तो आसानी से अलग हो जाता है। हमने यहाँ पे पलट लिया है, एक दो अलग भी कर लिया है और बहुत आसानी से हो जा रहा है। थोड़ा सा और क्रिस्पी होने देते हैं, उसके बाद बाकी को अलग कर लेते हैं। तो ये देखिए जुड़ा हुआ है, इसे हम अलग कर लेंगे। लेकिन हाँ, जो हमारा चम्मच है यानी स्पैचुला, वो धार वाला होना चाहिए। धार वाला होता है तो बहुत आसानी से अलग हो जाता है और हमारा रोल ख़राब भी नहीं होता है। जैसे आपको लगे इसका कलर चेंज हो गया है, वैसे आपको फ्लेम को लो कर देना है। लो फ्लेम पर इसे फ्राई करेंगे तो इसके ऊपर जो कलर है बहुत ही ज़बरदस्त तरीके से आता है। अगर हम लास्ट में फ्लेम को हाई रखते हैं तो कलर सही से नहीं आता है, कुछ पर कलर आ जाता है कुछ पर नहीं। अगर कलर अच्छा आता है तो अंदर कच्चा रह जाता है, इसीलिए हमें फ्लेम का बहुत ध्यान रखना होता है। ये देखिए कितना ज़बरदस्त तैयार हो गया है। तो चलिए ये हो गया है तो इसे हम निकाल लेते हैं।
अगर हमारी रेसिपी आपको अच्छी लगे तो लाइक शेयर कीजिए। अगर चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए और हाँ, साथ ही साथ बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए, इससे आने वाली हर वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिलेगी। इसकी आवाज़ सुन सकते हैं, ये कितना ज़्यादा क्रिस्पी तैयार हुआ है। आपने देखा बचा हुआ आटा से कितना ज़बरदस्त और क्रिस्पी नाश्ता तैयार हो चुका है। इसे फ्राई करने के टाइम तेल भी बहुत ज़्यादा एब्जॉर्ब नहीं होता है, तो आप लोग इसे बच्चों के लिए ज़रूर बनाएं और आने वाले मेहमानों के लिए इसे ज़रूर बनाएं, तो किसी को भी यकीन नहीं होगा ये बचा हुआ आटा से तैयार किया गया है। आप लोग इसे ज़रूर ट्राई कीजिए। बचे हुए आटा से क्रिस्पी और मज़ेदार नाश्ता बनकर रेडी हो चुका है। Thanks for watching. फिर मिलेंगे एक नई वीडियो के साथ। अभी के लिए लेती हूँ इजाज़त। अल्लाह हाफिज़।